दोस्तों सैटरडे का जो episode है वो हुआ दोस्तों, और उसमें क्या हुआ चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। यहाँ पे जो इस बार आए थे बीजू शाह जी आए थे और यहाँ पे वो चैलेंज लेके आए थे दोस्तों सुपरस्टार्स के लिए। तो यहाँ पे चैलेंज ये था कि दो गाना यहाँ पे गाना पड़ेगा अलग अलग जॉनर का। तो यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे शुभ सूत्रधार को पहले यहाँ पे परफॉर्म किया, तो इनको जो गाना दिया गया था मेरे महबूब क़यामत होगी, ये जो गाना दिया था। उसके बाद जो दूसरा गाना था वो था दोस्तों दुनिया हसीनों का मेला। तो इस तरह का कुछ यहाँ पे इनको टास्क दिया गया था जो कि शुभ इनमें खरा उतरा है। और यहाँ पे मैं आप लोगों को बताऊँ कि सब कंटेस्टेंट को यहाँ पे एक एक करके पूछा गया है, जब भी वो परफॉर्मेंस देने आया तब यहाँ पे इनको पूछा गया कि आप विनर क्यों बनना चाहिए, ठीक है, आपको क्यों लगता है कि आप विनर बनेंगे superstar singer 3 का। तो इस तरह से जो है हर्ष जी यहाँ पे सबको सवाल करते हैं। तो इसी तरह से यहाँ पे शुभ को भी सवाल किया गया और इनका जवाब जो था वो था दोस्तों, सुनिए अच्छे से ध्यान से। यहाँ पे शुभ बोल रहा है कि मेरी आवाज़ सबसे अलग है, स्पेशली करण सर, उन्होंने मेरे लिए वीडियो भी भेजा था और ऑडियंस की प्यार की वो वजह से मुझे ऐसा लगता है कि मैं आगे जाऊंगा। तो इस तरह का, इस तरह का कुछ यहाँ पे ये बताएं दोस्तों विनर को लेकर शुभ के बारे में। के बाद यहाँ पे avirbhav से जब पूछा जाता है कि आप विनर क्यों, आपको क्यों लगता है कि आप विनर बनोगे बोल के, तो इस तरह से जब avirbhav बोलता है दोस्तों यहाँ पे ये देखिए दोस्तों इनका थोड़ा सा हिंदी उतना अच्छा नहीं है, मतलब ये थोड़ा, थोड़ा बहुत इस तरह से बोलता है। तो वो उसने कहा पहले, मैं सोच रही हूँ कि मैं विनर बन रही हूँ क्योंकि मैं बेस्ट हूँ, मैं अच्छा गाता हूँ। कैप्टन्स और नेहा मैम ने चेयर पे खड़े खड़े मेरे लिए तालियां बजाएं, सिर्फ मेरे लिए। मैं छोटा हूँ, ये लोग बड़े हैं और मैं अभी भी उसके साथ कंपटीशन कर रहा हूँ। तो ये जो बात है ना दोस्तों, ये बात मुझे बहुत ही मतलब तगड़ा लगा और शानदार लगा जब उसने कहा कि मैं छोटा हूँ और वो सब बड़े हैं और अभी तक मैं कंपटीशन में कंपटीशन कर रहा हूँ उन लोग के साथ। तो ये कहीं ना कहीं बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट है दोस्तों, कहीं ना कहीं अगर देखें तो हम लोग। तो इस तरह का कुछ avirbhav ने कहा है के बाद यहाँ पे इसलिए मैं विनर बनना चाहता हूँ, इस तरह से avirbhav कुछ कहा है दोस्तों विनर को लेकर। उसके बाद atharva को पूछा गया कि आप विनर क्यों बनना चाहते हो, तो aatharva ने भी नॉर्मली जवाब दिया, मुझे जीतना चाहिए क्योंकि आप सभी नेहा मैम मुझे कहते हैं कि कंसिस्टेंट हूँ और सिंगिंग में कंसिस्टेंसी की बहुत ज़रूरत होती है। आप लोग सभी परफेक्ट भी बोलते हैं तो और मुझे परफेक्ट बोलते हो तो मुझे जीतना चाहिए। इस हिसाब से जो कि कुछ यहाँ पे ये जवाब दिए हैं। उसके बाद देवन एसरिया से जब पूछा जाता है दोस्तों, तो देवन एसरिया यहाँ पे बताती है कि मुझे लगता है कि मैं विनर बनूंगी क्योंकि मैं बहुत मेहनत करती हूँ और मुझे इधर आने में आने से पहले हिंदी बिल्कुल नहीं आती थी। हमेशा नेहा मैम और कैप्टन मुझे बोलते थे मेरा गाना डिवाइन है, दिल तक पहुंचती है, मेलोडियस वॉइस है, तो आ, मुझे लगता है कि मैं विनर बनूंगी। तो इस तरह से देवन एसरिया को बिल्कुल भी हिंदी नहीं आती थी दोस्तों, और यहाँ पे आने के बाद इतना हिंदी सीख चुकी है कि क्या ही बताऊँ आप लोग को। उसके बाद pihu से जब पूछा जाता है, पीयू परफॉर्म करने आती है, पूछा जाता है कि विनर क्यों बनना चाहिए, तो यहाँ पीयू कहती है कि क्योंकि नेहा मैम ने भी बोला था कि मेरी यहाँ पे अच्छा है और सारे कंटेस्टेंट यहाँ पे बड़े हैं और यहाँ बड़े बड़े लोग ही हैं और मैं यहाँ और मैं यहाँ पे बहुत छोटी हूँ, इसलिए मुझे मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है क्योंकि बड़े लोग ही मेहनत तो करनी पड़ती है, बड़े लोग हैं तो मेहनत करनी पड़ती है। मतलब बहुत ही ज़्यादा शानदार जो है यहाँ पे जो आविर्भाव की तरह यहाँ पे पीयू जो है बोला, बोली है दोस्तों। उसके बाद चलिए क्षितिज का जानते हैं। क्षितिज जो है आप परफॉर्म करने से पहले क्या बोला कि क्यों बनना चाहिए विनर। तो यहाँ पे क्षितिज बोल रहा है कि मुझे कैप्टन और नेहा मैम सोलफुल सक्सेना बोलते हैं और डोला रोज़ सुबह जब उठती है तब और बोलती है भगवान जी मेरा भैया सबसे बड़ा सिंगर बने और ट्रॉफी जीत के जाए। फाइनल में जाएंगे तभी पता चलेगा कि विनर बनेंगे या फिर नहीं, तो वो अलग का बात है। उसके बाद चलिए खुशी यहाँ पे आती है। खुशी को यहाँ पे पूछा जाता है कि आप विनर क्यों बनना चाहिए आपको, ठीक है। तो इस तरह से पूछा जाता है तो ये बोलती है कि मुझे लगता है कि मैं विनर बन सकती हूँ क्योंकि मैंने बहुत सारे तरह बहुत तरह के गाने गाए हैं, जैसे कि भजन गाए हैं, सूफ़ी गाए हैं, न्यू ओल्ड रोमांटिक सैड, तो इसलिए मुझे लगता है कि मैं विनर बन सकती हूँ। तो इस तरह से कुछ खुशी का स्टेटमेंट था दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे लेजल, लेजल से जब पूछा जाता है तो यहाँ पे ये बोलती है मैं विनर बन सकती हूँ क्योंकि मैं सिंगिंग के लिए बहुत मेहनत की हूँ और बहुत रियाज़ की हूँ। और उसके बाद सब लोग मुझे बोलते हैं कि आप नेहा मैम जैसे साउंड करते हैं, नेहा मैम जैसे बोलते हैं, नेहा मैम जैसे खाते हैं, मतलब गाते हैं, ठीक है। तो इस तरह का कुछ यहाँ पे बोलते हैं। नेहा मैम ने भी बोला है कि लेजल रॉय इज़ नेहा कक्कर 2.0। तो इस तरह का कुछ यहाँ पे बताए हैं, नेहा मैम भी बताएं इनके बारे में, अच्छा अप्रिशिएट किए हैं, जिसके कारण ये उनको लग रहा है कि वे विनर बनेंगे। तो उसके बाद दोस्तों आर्यन, आर्यन से जब पूछा गया तो ये क्या बोलते हैं सुनिए। यहाँ पे ये बोल, बोलता है कि मेरी जो हाई पिच है बहुत ही कम लोग लगा पाते हैं, मैं ये नहीं कहता कि कोई नहीं लगा सकता, इतना मुझे घमंड नहीं है, तो बहुत कम कम लगा सकते हैं, ये मेरा मन कहता कर रहा है बोलने का, तो आगे भगवान की मर्जी। तो इस तरह का कुछ दोस्तों इस बार जो है superstar singer 3 का जो है कंटेस्टेंट इस तरह से कुछ बताए हैं अपने विनर को लेकर। तो हम लोग आगे जानेंगे शो में कि कौन विनर बनेगा कौन नहीं, तो इसके लिए इस चैनल पे जुड़े रहिएगा दोस्तों। और अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर से दबा दीजिएगा ताकि इस तरह के लेटेस्ट अपडेट आप लोग को जल्द ही जल्द मिलती रहे दोस्तों।